hello doston, स्वागत है आप सबका एक बार से फिर हमारे YouTube channel my help Shivam में। UP scholarship के लिए यहाँ पर खुशखबरी आ चुकी है। आप सभी को यहाँ पर बताना चाहूँगा, अगर आप UP scholarship 2022-23 के स्टूडेंट हैं तो या आप दो हज़ार बाईस तेईस के स्टूडेंट हैं तो अट्ठावन हज़ार छात्रों का रास्ता यहाँ पर साफ हो चुका है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, छात्रों का इंतजार यहाँ पर खत्म हो चुका है। छात्रवृत्ति के लिए जल्द करना होगा ये दो काम। आप लोग देख सकते हैं, जो भी आपके नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं के छात्र हैं, बीए बीएससी के हैं, सभी को ये काम जरूर करना होगा, तभी आपकी जो छात्रवृत्ति है वो आएगी। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, UP scholarship खुशखबरी यहाँ पर आ चुकी है। अट्ठावन हज़ार छात्रों का रास्ता यहाँ पर बिल्कुल साफ हो चुका है। तो यहाँ पर जो नोटिस आई है, सीधा आपको नोटिस पर लेकर चलता हूँ, वहीं पर आपको पूरी जानकारी बताऊँगा कि कैसे क्या आपको करना है, कौन से छात्रों के लिए अपडेट है। तो सीधा हम यहाँ पर नोटिस को ओपन कर लेते हैं। देखिए ये नोटिस यहाँ पर है, इसको आप डेट को महीने मत रखना क्योंकि यहाँ पर काफ़ी टाइम, एक दो दिन हो गया नोटिस आने में, मेरा तो वीडियो बनाने में थोड़ा सा लेट हो चुका है। तो देख सकते हैं, लखनऊ दिनांक 24 अगस्त को ये नोटिस आई थी, निदेशालय समाज कल्याण उत्तर प्रदेश की तरफ से इसे जारी किया गया। जिला समाज कल्याण अधिकारी आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, उत्तर प्रदेश की तरफ से बताया गया है। तो इस नोटिस में क्या बताया गया है आपको अच्छे से एक एक पढ़ के आपको मैं बता देता हूँ कि अनुसूचित जाति जनजाति दसमोत्तर छात्रवृत्ति वित्तीय वर्ष 2022-23 के अट्ठावन हज़ार तीन सौ तेरह छात्रों के आधार ऑथेंटिकेशन कराने के संबंध में इस नोटिस को पब्लिश किया गया है। यहाँ पर क्या बताया गया है कि उपर्युक्त विषयक अवगत कराना है कि शासन के पत्र दिनांक दस चार दो हज़ार तेईस द्वारा वित्तीय वर्ष कक्षा ग्यारह बारह एवं अन्य दसमोत्तर कक्षाओं से संबंधित छात्रों के लिए लंबित आवेदनों के अग्रसरण एवं भारत सरकार को डाटा शेयर करने हेतु समय सारणी निर्गत की गई है गई थी, जिसके अंतर्गत अनुसूचित जाति के अट्ठावन हज़ार तीन सौ तेरह छात्र पात्र छात्रों का डाटा संस्था जनपद स्तर से वेरीफाई हुआ है, जिसकी जो जनपदवार छात्र संख्या सूची संलग्न उक्त परीक्षा अट्ठावन हज़ार तीन सौ तेरह छात्रों की छात्रवृत्ति एवं शुल्क प्रतिपूर्व धनराशि के भुगतान किए जाने से पूर्व छात्रों का आधार डेमोग्राफिक ऑथेंटिकेशन के साथ साथ ओटीपी बेस्ड आधार ऑथेंटिकेशन कराया जाना है। ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो भी एस सी एस टी के छात्र हैं उनके लिए ये खुशखबरी है कि उनका अगर सारा कुछ सही था, सारा स्टेटस सही था, उनका पैसा नहीं आया था, तो उनके लिए यहाँ पर बताया गया कि आपको ये दो काम करने होंगे। उक्त पात्र अट्ठावन हज़ार तीन सौ तेरह छात्रों की छात्रवृत्ति एवं शुल्क प्रतिपूर्व धनराशि के भुगतान किए जाने से पूर्व छात्रों का आधार ऑथेंटिकेशन के साथ साथ ओटीपी बेस्ड आधार कराया जाना जरूरी है। उसके बाद आधार डेमोग्राफी ऑथेंटिकेशन कराने जाने के संबंध में एनआईसी लखनऊ द्वारा संबंधित छात्रों के छात्रवृत्ति लॉगिन पर जो भी ओटीपी बेस्ड ऑथेंटिकेशन कराए जाने हेतु विकल्प प्रदर्शित किया गया है। ये कॉलेज वालों की वेबसाइट पर भी प्रदर्शित किया गया है लॉगिन पर, और आगे आने वाले टाइम में अगर वेबसाइट पर अपडेट आता है तो मैं आपको बताऊंगा। अभी तो वहाँ पर अभी वेबसाइट चल नहीं रही है। उसके बाद से ये आपको समाज कल्याण ऑफिस में भी दिया गया है, तो यहाँ पर सारा कुछ देख सकते हैं कि आपका आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक होगा, उसके द्वारा ओटीपी आपका वेरीफाई किया जाएगा, फिर आपका जो छात्रवृत्ति है वो आएगा। अतः आप आपको निर्देशित किया जाता है कि समस्त छात्रों का Aadhaar authentication OTP based Aadhaar authentication का कार्य शीर्ष प्राथमिकता के आधार पूर्ण कराकर प्रतिदिन की सूचना विभाग के व्हाट्सएप ग्रुप पर उपलब्ध कराना सुनिश्चित करें। ये बताया गया है कि जो भी कॉलेज वाले हैं उनका पूरा डाटा उपलब्ध कराकर जो व्हाट्सएप नंबर होगा कॉलेज को मिला होगा उनको उपलब्ध कराना होगा। तो ये इतना सा अपडेट दिया गया था। वो कितने छात्रों की कहाँ पर कितनी छात्रवृत्ति अटकी हुई है वो सारे डिस्ट्रिक्ट वाइज यहाँ पर जो आप देख सकते हैं कि आगरा में जैसे नौ सौ पंचानवे छात्र हैं और यहाँ पर अलीगढ़ में है नौ सौ सत्तावन। यहाँ पर सभी ज़िलों की लिस्ट है। अगर आप इन सभी की लिस्ट चाहते हैं तो मैं टेलीग्राम पे डाल दूंगा, टेलीग्राम से आप लोग डाउनलोड कर लेना। यहाँ पर देख सकते हैं सारे ज़िले की लिस्ट है। यहाँ पर प्रयागराज हो गया, प्रयागराज में चौंतीस सौ निन्यानवे छात्र हैं। तो ये सभी ज़िलों की लिस्ट है। और यहाँ पर किन छात्रों के लिए है, सिर्फ अनुसूचित जाति एवं जनजाति के छात्रों के लिए ये है, उन्हीं की scholarship यहाँ पर आएगी, इनके बारे में यहाँ पर बताया गया। तो आप एक बार कॉलेज से संपर्क कर लेना, उसके बाद से आपको जो वेबसाइट को लगातार चेकआउट करते रहना। वैसे इसको मैं टेलीग्राम पे डाल दूंगा, टेलीग्राम की आईडी है my help Shivam, आप अच्छे से वहाँ पर इसको रीड कर सकते हैं। तो आज के इस video में बस इतना दोस्तों, मिलते हैं किसी नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय।